आपके और नमस्कार बिटाब सभी को जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं यहां दिया गया है मदुकर उपाध्याई के द्वारा लिखा गया पास जिसका शेशक है दिये जल उठे दिये जल उठे यानि दीपक प्रजवली तो हो गए यह दिपक किसमें जलाए इस कारी ही तो जलाए उसके पीछे उनका क्या उद्देश्य था वो किस रूप में और किस प्रकार से एक महान अभियान में अपनी भागिदारी निभा रहे थे कौन-कौन लोग शामिल थे और उन लोगों ने किस तरह से अपना समर्पन जो है इस आंदलन में जो है मिलाया था अपना सही योग दिया था वो सारी बातें इस पार्ट में उजागर की गई है तो सबसे पहले बात आते हैं हमारे लेखत के परिचे के लेखत जिनका नाम दिया गया है मदुकर उपाध्याई मदुकर उपाध्याई का जन्म सन 1956 में हुआ और कहां आयोध्या आयोध्या में ही इनके प्रारम्दिक शुक्षा हुई और अवद विश्यू विज्याले से इन्होंने साइंस में दियस्टी की यानि विज्ञान विशे से इसनातक की दिगरी हासिल करनी और उसके बाद भारती अजन संचार संस्थाम से जोड़ा और नए दियरी के अंदर भी पत्रकारिशा में इन्होंने स्नातकोर्टर डिप्लोमा यानि पत्रकारिशा में एक दिगरी हासिल कर लिया इतिहास में इनकी बहुत रूची थी और इतिहास में रूची लेने के कायन ब्रिटिश शाषनकाल में भारत की जो दुरदशा हुई थी उसके बारे में इन्होंने खूब मतलब नियू से शुरुआते तोर से इन्होंने अच्छे रंसे उसको पढ़ा और समझा और इसकार है महतमा गांडी के द्वाराद सर्चा में रहे गए दांडी मार्च की पुनुरावगती के लिए भी इन्होंने अपने आपको प्रेविश किया कि बहीं मैं कैसी रतना लिखूंगा जिसमें दांडी मार्च जो गांडी दी ने चलाया था और उसको सफल बनाया उस दांडी मार्च में कैसे कैसे लोगों ने किस तरह से सर्वाबिता नी भाई इसको मैं अपनी लेखने के माद्यम से एक बर दुबारा जो है चर्चा का विशह बनाना चाहूंगा उन्होंने पूरी यात्रा में लगबग 400 किलोमेटर से अधिक की पैदल यात्रा की और ज और वो बुक थी 50 दिन 50 साल जो खासी चर्चा में रही और आजकर यानि वर्तमान में यह जो है डैनिक लोकमत यानि एक डैनि मैजिन जो है वहाँ पर प्रसलित है जिसका नाम है डैनिक लोकमत समाचार इसके जो है प्रकाशन कर्का के रूप में आरे कर रही है तो आईए जलते हैं अपने पाक की और जिसका शेश्यक यहां पर दिया गया है दिये जल उठे जहां दीजिएगा बिटा कि जब भी अंग्रेजी शाषन की खिलाफ कोई भी आवाज उखाता था तो उसको जो है जो गंभीर रूप से इस शाषन की खिलाफ था उसको क्या है चड़ी स अन्नमान लिकोबार महद्वीत में वह काला पानी जेल जो है वहां कारावास के तौरते बनाया गया था जिसके चारो तरफ जल राची यानि पानी ही पानी पैला हुआ था कि वो सब्सक्राइग रही अगर वहां से निकलने का शूटने का प्रयास भी करें तो कहीं नहीं ज पटेल को अंग्रेजी शेशन की करोद का शिकार होना पड़ा तो हम पढ़ते हैं और शुरॉत करते हैं अपने इस पास की जिसका शीर्षक है दिये जलू थे रास नामा प्रशान के एक नाम हे वहां पर वहां हो रही तिर्ष्ले में शवदारु वंबभ भाई पतेत siamo साथ मार्च को राष पहुंचे उन्हें वहाँ वाशन नहीं देना था क्योंकि एंग्रेज परकाद में इसकी मनाही कर रखे थी एंग्रेजिश अशन के खिलाब कोई भी विट्टी दिशन या गंधीर लोगों के मध्ये कोई भी वचन या कोई भी कथन नहीं करेगा लेकिन वह नों करें कर दोचित कहना कारीगा चाहोगा वह क्या पर ही बाइयों और बहनों कि लिए तयार है बस इतनी सी बात बोली चाप्ट या लिए तयार है और जैके उन्होंने इतनी सी बात बोली सारी कि सारे लोग जो हैं बहुत तेज आवाज में गर्जिना करते हुए उनकी सहमती देते हैं यानि अपने आपको बता देते हैं कि हम आपके इसी सुप्ट्यग्रे के लिए सहमत हैं इसी वीट मदिश्ट्रेट में क्या कर दिया हैं वहाँ पर निश्य धाग्या लागू कर दी दाग्या यानि कानों बना दिया कि कुछ भी कहना आपके लिए एक अप्राद के बराबर है और इस आप्राद के का पटेरा को क्या करी बिरफ़कาร कर दिया यहाँ घीरफ़कारी जो है शानी कलक्तर य्यक्री का इत्सका नाम था शीग्डी उन कलेक्टर के आदेश पर गुई और जिसे पटें में पिछने अंदोलन के अंग्राबाद से बगा दिया था यानि शिलिडी वही एक्ति था जिस जब वो एहमदाबाद में था तो उस समय सर्दार वल्लब भाई पटें ने अपने प्रयास्तों के द्वाड़ा उस कलेक्ट पटेल को दो शब्द कहने के अपराद में गिरफसारी यानि वर्ड़ि जारी हुआ तो वहां पर ये वारेंट किसके आदेश से जारी हुआ वहां के कलक्टर शिलिडी के आदेश पर अगे क्या होता है सर्दार वल्लबभई पतेल के साथ? वल्लबभई पतेल को पुलिस पहरे में बोर्सद की अदारस में लाया गया. वहां की एक बहुत बड़ी जो है कोड़ी, तोर्ट कचैरी, यानि अदालक, वो स्थान है बोर्सद. बोर्षद के अदालक में उनको लाया जहां उन्होंने अपना अपराद कपूल कर लिया कबूल कर लेना, स्विकार कर लेना किया अगर आप यह मानते हो कि जन्ता से दो शब्द कहना भी अपराद है तो मैंने यह अपराद किया है जज को तो समझ नहीं आ रहा था क्या? कि वो सदार वल्लब भाई पटेल को किस अपराद के लिए और कितनी सज़ा दे के कि कोई अपराद को उन्होंने किया ही नहीं लगबग अगर माना जाए तो उन्होंने तो जन्ता के सामने मात्र दो शब्द कहे तो देखिए फिर जज ने क्या सुचा ये भी आपके आगे प्रश्टिका उत्तर है इसको भी आप रिखामकित कीजिए जज जो है वो समझ नहीं पा रहा था कि किस धारा के तहत और कितनी सज़ा दे और आप्ट्राइन का फैसला लिखने में उसे जेड़ गंते का समय लगा और सजा के तोर पे क्या दिया गया पतेल को पांसन फें जुर्माना और 7-3 महिने के जल और उन्हें जो है कहा कॉन सी जल लेजाया गया एहमतबाद में साबरमत्य जेल लेजाया गया यह सजा दिया गया कि ऐसा देखा जाए तो उन्होंने कोई अपराद ही नहीं किया, लेकिन फिर भी अब अग्रेजिश आशन ये मानता है कि अपराद है तो फिर सजा तो देनी पड़ेगी, इसलिए पटेल को पांची रुपे जर्मानी के तौर पे बरने से 14 महीं जेल थी, और जेल कोहां कोंसी महात्मा गांदी से तो आईए देखिए कैसे उनकी अपसी घेट होती है और किस तरह से उनकी मुलाकात को वहां के जो लोग है वो एक मतलब होते ज़्यादा प्रेड़न से उसे देखते हैं और उनके इस मेल में उस घेट में अपना भी योगदार देते हैं देखिए क्या कहते हैं कि साबर्मत्य आश्रम में गांदी जी को पटेल की गिरफतारी और उनकी सजा और उन्हें साबर्मत्य जेल लाई जाने की सुत्रा मिली तो यह मासादर में के आश्रम गांधी जी रहते थी, गांधी जी गिरफतारी से बहुत शब्द हुए, शब्द यानि दुख़्ी हुए, उनने ने कहा कि अब मैंने जो दान्दी पूझ की तारीख टेंगी थी, उसे अब बदलना पड़े था, यानि दान्दी मार्च की तार पटेल फड़े हैं जिन्होंने उपर जो है कुर्थे और जोती जो पहन रखी है और उसके उपर एक सफेद रंक्रा उन्होंने तोलिया या गंचा सा जो है वो लपेज रखता हैं साथ में अंग्रेज अधिकारी है और वो उनको गिरफ्तार करने के लिए आगे बज लए हैं अब वहाँ पर अंग्रेज सरकार सो कोशिश यह करेगी कि पटेल गांदीवी से ना मिले लेकिन पटेल को गांदीवी से मिले से कोई भी नहीं रोप सकता था देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर आश्रम में एक कादवी यह हिसाब लगा रहा था कि मोटर कार यानि कार से ब यानि पटेल को गांदीवी से नहीं मिलने दिया जाए जेल का रास्ता आश्रम के सामने से ही ओकर जाता था और आश्रम वासी पटेल पाहभ की एक जलत भी पाना चाहते थे यानि उनको एक जलत देखना चाहते थे समय का अनुमान लगा कर गांदी जी स्वेंग आश्रम से बाहर आगे यानि उनको लग जिया कि इतनी देर में यहां से गाड़ी निकलेगी तो गांदी जी आश्रम से बाहर निकलाए पीछे पीछे सारे आश्रम वासी भी आकर सड़क के किनारे खड़े हो गई लोगों का खयाल था कि पटेल को गिरफ्तार करके ले जाने वाली मोतर जो है वहां किसी हाल में भी रुकेगी नहीं लेकिन फिर भी वहाँ पर वो कार रुकी और रुकने का क्या कारण था यानि वो मान रहे हैं कि वास्ता में ये पटेल का ही एक रॉब था जिसके काहिन पुलिस वालों को उनकी कार वहाँ पर रुकनी पड़ी पुश्ता में गांदी जी और सर्दार वल्लब भाई पटेल थड़क पर मिले और एक छोटे सी मुलाकात थी यानि संचिप्ट भेंट थी पटेल कार में बैचते हुए आश्रम वास्तियों और गांदी जी से कहा क्या कहते हैं देखिए वास्ता में इस चोटे से कथन में वो उनकी जिन्मेवादी और दाईसु को बता रही है क्या कहते हैं अब मैं चलता हूँ अब आपकी बारी है यानि इस सत्याग्रह को आगे बढ़ाने में मैंने तो अपनी सरफ से अपना रोल निबा दिया लेकिन अब आपको अपनी भुमिका निबाने के लिए तैयार रहना है पटेल की इस गिरफतारी के लिए पूरे देश म उसकी क्या हुई प्रतिक्रिया हुई कैसे कैसे रियक्शन्स आई यानि लोगों ने किस तरह से अपनी प्रतिक्रिया ही दी देखिए सकते पहले दिल्ली में उस्ति मदम मालविये ने जो केंद्री असेंबली में एक प्रस्ताव केश किया क्या बताया जिसमें बताया कि बि वहाँ पर निंदा की गई गई गुड़ाई की गई यह तो गलत बात है कि अगर इसी तरह का अपराद नहीं किया और इस बंदे को वहाँ गिरफ्तार करिया उसको पांक सुरों तो जुमाना दे दिया तीन महिने के जेल करा दी यह तो वास्ता में अम्रेजी शर्कार के ज़र जो जो है जिन्होंने भारत और पाकिस्तान के दो बंटवारे को सक्षे पहले एक प्रस्ताव के रुप में रखा था तो मुअम्मद अली जिन्दा ने भी अपना सपोर्ट देते रिखा आप क्या कहते हैं देखो तो सर्दार वन्लब भारी पटेल की गिरफ़तारी की गिरफ़तारी जो है वो अभी विक्तिती सुतंतर्टा के सिद्दांत पर हमला है यानि अगर आप एक सुतंतर देश में रहते हो तो आपको अपने लिचार अभीनेश्चा करने की क्या है पूरी चूट है यानि ये बारत सरकार ने एक ऐसी नजीर याने उधारन प्रस्थ किया है जिसके बहुत गंभीर पढ़िनाम हो शकते हैं यह बात कितने बतही मुझमद अली दिन्ना ने कर लिए यहां पर तो यह रियक्शन्स जो है लोगों के द्वारा दिये गई तिसके खिला पटेशी घिरफ्कारी के खिला अब गांदी जी को लग रहा था कि मैं तो 12 मार्च का जो डेट करके बठा हूँ मुझे उससे तले ही दान्दी मार्च के लिए निकलना पड़ेगा तो गांदी जी कहां गए गांदी जी के रास पहुंचने के समय यह कानून लाबू था जिसके तहत पटें को ग्र सहलाब को यानि लोगों के समुखो को संबोधित करेंगी यानि कुछ कहींगे तो अभी की बार गांदी जी को भी क्या करिया जाएगा गिरफ्तार करी ला जाएगा और अगर गांदी जी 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 अपर पहुंचे थे कि गांधी जी जिरफ्तारी के इस्तिती में उस सारे सत्याग्रहियों की भीड को आगे ले जाने के लिए वो प्रयास करेंगे और बोर्षग से निकलने के बाद लगबग सारे इस बात के लिए सहमत ये कि गांधी जी को जलालपूर पहुंचने तक नहीं पकड़ा जाएगा लेकिन उनकी तैयारी में कोई कमी नहीं थी कि अलग अलग स्केशन आता जाता है गांधी जी वहां पर उसके ये आगी की और बढ़ रहे हैं कहां पहुंच रहे हैं रास नामक बीफ पर अब जैसे ही जलालपूर चे आगे की और बढ़े रास में गांधी जी का भग में स्वागत हुआ यानि भूब लोगों की कि अलगा में श्केशने या जानी जी के सत्राइज में सीयोग देजी के लिए वह पर उयार थे अब वहां पर क्या था है बृतार समुधाई के लोग इस में सक्थे आगय थी अभी दर्बार समुधाई क्या होता है तो अंग्रेजी चया च्याय क्या कि एक च्छोटी- के लोगटे ते कि लुग अंगरेजी सर्कार को शहप दिया करती थे वह एकनि वन में से कही लोग ऐस्ते लिए ते खिलाफ से और गांदी जी और दूसरे सक्ष्यादरियों के समर्थन में थे तो देखिए दर्बार समधाई के लोग थे यहां पर इस पंसी को हमें रेखंकित करना चाहिए कि यह आगे अमारे प्रश्ण के उप्तर में भी शामिल है क्या केते हैं दर्बार समधाईयों में कौ यह ईन्सपायर करें कि इसके इस इस दर्भाईयों के बारे में दर्बारियों के बारे में बता तुह कि और tard में अपने अंसषन ने उने का उमने खिंश् कि व का में यान which my शुब आ बिटाय। शुब़्श्ए उस्टख्टार में नाम देवणद देवणद आपका संोग देनगी धर्णी जो है गांदी जी के वा है और शुरुद करा समर्खन में गांदी जेर्ग दांगे हैं कि हम आपका स्योग जरूर देंगी, दरबारी जो लोग हैं, उनको क्या कहा जाता था, उनको कहा जाता था, रियासत दार, अब रियासत जो दार से, उनकी एशो आवाम ठाट बाट कैसा था, देखो, इतना ठाट बाट होने के बाद भी उनको ठाट बाट वाली जिंदगी रा से सहमत नहीं है, हम उसके बिल्कुल खिलाफ हैं, हम तो खुद एक आम आदमी की तरह गांदी जी की सत्याग्रे में अपना योगदार देना चाहते हैं, देखो, उनकी बहुत साहबी थी, एशाराम के जिंदगी थी, एक तरह का राजपाट था, दरबार सब को छोड़कर यहां आकर बस गए थे, और गांदी जी ने इनको कहा, क्या कहते हैं, देखिए, लोगों को इंस्पायर करने हैं, कि इन से आप फ्याद और हिमत सीचें, किन से? इन रियासतदारों से, जिन्होंने अपने एशाराम की जिंदगी, अपनी साहबी की जिंदगी, अपनी अच् आपर रास नामग्जी पर, ठीके, वैसे तो इनका कौन सी जगे थी, कनकापुरा और देमान नामक, लेकिन वहां का राजपार छोड़कर ये गांदी जी के सपोर्ट में आगे, अब उस समें एक दल था, वो बल जो कॉलिटिकल पार्टी थी, वो कॉलिटिकल पार्टी बह किनारे पर, उस बैटिक को अज्यक्षिता कौन करने वाला था, यानि किसके नेत्रतम में बैटिक होनी थी, जवाहरलाल नहरू के नेत्रतम में, तो जब जवाहरलाल नहरू को महां पहुंचना था, उन्होंने भी गांदी जी को एक लेटर बेजा, पत्र लिखा, कि मैं भी से जर बैटिक होएं, तो उन्होंने संदेश में वापस जिजवाया, यानि गांदी जी वापस में उनको जवाब दे रहे हैं, तो गांदी जी ने क्या कहा, कि गांदी जी बाद से पहले उनको एक पत्तम इखा और कहा कि उन चक पहुंचना कठान तो बहुत कठीन जो जो गत्ती गांडी जी को सब्गोप करेगा अंगरी जी शर्षन उसका क्या करेगी विरोध करेगी जा रहे हैं कि तुमको दोखो एक तो पूरी रात जागना कड़ेगा और अगर कल राट से पहले वापस लोटना चाहते हो तो इसके बचा भी नहीं जा सकता यानि एक दि जहां भी रहूँगा मेरा एक मैसंदर यानि संदेश वाहत जो है वो तुमको वहां तक ले आएगा और इस प्रियान प्रियान यानि महा अभियान के लिए रावानगी लेना इस प्रियान की सब्से मुश्किल घड़ी में तुम उससे मिल रही हो तुमको रात के लगवग दो बजे जाने पर्खे जो मच्वारे हैं उनके कंदों पर बैश कर जो सादर मती नदी है उसको पार करना पड़ेगा और मैं राष्ट्र के प्रमुख सेवक के लिए भी परियान में थोड़ा साभी जिराम नहीं दे सकता यानि मैं जिसकान के लिए आगे बढ़ रहा जाएं जाया और मैं जाते हैं जाते हैं राष्ट का सेवक की हो जाएगा तन ही बड़ा राष्ट का सेवक कियो ना हो गडी जी कहते हैं मैं अपने अभियान में थोड़ा साभी आँ नहीं देना चाहता है अब क्या होता है कि वल्लब भाई की जुरफ्कारी के काएं जास में आम लोगों की भी सरकार के खिलाफ बहुत प्रस्टित्रीयाई होनी थी और ये खही भी था एक अब गांधी जी के जंसबा से पहले गाउं के सारे जो पुछ्ष्ट्यनी वुश्ट्य जो पुराने यापीडियों से चले आ रहे थे वो सारी मुख्या, सरदार वल्लब भाई पतेल, उन्हें अपना इस्थिपा सौफ दोए, यानि गांदी जी से उनकी जंतवा में शामिल होने से पहले उनको जो जो पद मिले वे थे हो, उन्होंने महा से क्या कर दिया, रिजाहिन दे दिया, वही अपने अपने पद रखो हमे तो इस सच्च्यागरे में अपना योगदान देना है और वो हम जरूर देंगे, किसी के भी लालच में नहीं आएगे, रांदी जी ने डांडी पोच शुरू होने से पहले ये निश्चे किया, कि वो अपनी यात्रा ऐसी ऐसी जगहों से करेंगे, जहां पर ब्रिटैन का श करेंगे, किसी राज गनाने की लाखе में नहीं जाएंगे, जोज़ आइसी जगहों से नहीं गुजरेंगे, जहां किसी राजा का शैशन है, किसी राजा का कुष्या में है, हम के अपने शाशन को चहत irrov शखल बनेंगे, लेकिन इस यात्रा में फोड़ी देर के लिए तो बड़ोदा रियासत से गुजरना पड़ा बड़ोदा जो राज्जे हैं उनके उस राज गराने के छेत्र से गानीजी को निकलना पड़ा क्यों अगर वहां से वह ऐसा नहीं करते तो उनकी जो यात्रा है वह 20 किलोमीटर और लंबी हो जाती है जिसके कारें जो उनका जो प्र राज़े बाज़े के साथ राज़ीप में शामिल हुए वहां गांदी जी को एक दरमशाला में ठहराया और बाकी सारे सत्याग रही तंबू बनाकर उनके अंदर रुक गए तंबू यानि टैंट बनाकर वहां पर राज़ रुके राख थी अबादी थी हजार थी देखिए भी सर्दार से ज़्यादा लोग थे और अपने बाशन में गांदी ने पटेल की गिरफ्तारी का दिक्र करते हुए कहा क्या कहते हैं देखो कि सर्दार को यह जो सजा नहीं है वो आपकी सेवा के पुरुषकार के तौर पर लिनी है जो जो वेक्ति आपकी सेवा करेगा वेक दिखावा करने वाले और तलाटी तलाटी यानि कुछ जो अंग्रेजी शाषन के तलवे चाटने वाले लोग है वो गंदगी पर किस्की होई मक्षी की तरह है उन्हें अपने नीजी और कुछ वार्थों को बोलकर इस्टीफा दे देना चाहिए और गांदी जी आगे कहते हैं कि आप लोग कब तक गामों को चूसले में अपना योगदान देंगे यानि गाम के लोगों से एक्स वसूल करके कब तक उनका शौशन करोगे गाम के लोग को योद नहीं है बल्कि हमारे ही लोग हैं और आप अंग्रेजों के चंचे बनके उनके चापनूद बनकर अप यानिंटि ले रास में राज जजर्वों के बात पर जोर धिया औरो कहाँ कि अगर उनको गिर्फार कर krожеय जए तो यह बवोगा अच्छा होगा और उनको उन्होंने समीन में देते हुआ क्या कहते हैं? आज फिर मादल विरा हैं हैं मादल विरा न? बई मुसिबत आ रहे हैं यह कहो कि अब को मुका सामने हैं अगर सरकार मुझे भी गिराफ़ार करती है तो यह बहुत जाएब देश नकाला देदिया जाए या फांसी की सजा देदी काई और मुझे जएतों लोग अगर राज़भोहिण होना अपना धरम समझते हैं तो उन्हें क्या सजा मेंनी चाहिए अथाथ इसके भी अगड़ी अगर कोई सजा है इसके भी कठोर अगर कोई सजा है तो वो म अगे बड़ी आठ बड़ी कंकापुरा गाउं पहुंचे उस समय लोग जो है यात्रा करने से ठक जए थे और इस आशंका से भी थी कि आगे एक बहुत बड़ी नदी थी उस नदी का नाम था मही नदी उस मही नदी को कब और कैसे पार्क गिया जए क्योंकि इस नदी की एक अगर दिन में पार करोगे तो किचड़ जादा होएगा और पानी कम होगा और किचड़ को पार करने में बहुता है क्या है देखो मही नदी को कब और कैसे पार करेंगे नदी के किनारे पहुंसे ही समुद्र की और से आने वाली जो थंडी-थंडी हवा है उसमें सत्यागरीयों का स्वावत किया संकापुरा में 105 साई की बोडी महीला ने गांदी जी के माच्वे पर सिलक लगाया और कहां क् मातमा जी स्वाराज लेकर जल्दी वापत आना गांदी जी ने जिवाब दिया कि मैं स्वाराज लिए बिना नहीं लुटूंगा गांदी जी की जंग सबा कर निर्दारी समय आज वजे था लेकिन कंकापुरा गाहों पहुंचने में देरी के कारण उन्हें एक गंटा जो ह में इस ब्रिट एन के शॉषयं काल में रंक से लेकर राजा तक सारे के सारे बुटूरी है राजे महाराजे जैसे सरकार अबताती है बैसे ना चने के लिए तल्यार है यहां एकर रांख शेशों का राज है इसक concrete लना जरूरी है यानि इसको यहां पहुत जरूरी है रास्ते में रेचेली सडकों के कावेंगे प्रस्ताव रखा देखो लोग कितनी मदद कर रहे हैं कि गांदी जी को प्रार के माज़न से ले जाया जाए लेकिन गांदी जी ने इस बाद से इंकार कर दिया का कहना था कि इनके जीवन की ये आखरी यात्रा है और ऐसी यात्रा में निकलने वाले वाहनों का प्रियोग नहीं करता यानि जब आप किसी अच्छी यात्रा के लिए धरम यात्रा के लिए निकलते हो तो आपको वाहन का प्रियोग नहीं करना थे वल्कि उस यात्रा को आपने जिलता इसलिए यात्रा में कस्त सहो और लोगों का सुख्दुख समझो तब ही यात्रा होती है तो इस प्रकार आप गांदी जी किस तरह से मही नजी को पार करेंगे मही नजी के अंदर वहाँ अधेला है अब उस अंधेरे को दूर करने के लिए लोग जो है वहां किस तरह से महा प्रकाश की व्यवस्था करेंगे तो इस बारे में हम आगे की कफ्षा में चर्शा करेंगे आज के लिए कितना ही काफी है तो विराम लेते हैं इसी पार्ट से